ओम शांति। पतित पावन हेवनली गॉड फादर रूहानी बाप ने आज हम बच्चों को शुद्ध नशा चढ़ाया कि हम ईश्वर के मददगार गुप्त रूहानी शक्ति सेना है जो भारत के डूबे हुए बेड़े को सैल्वेज करते, रावण की जंजीरों से सारे विश्व को छुड़ाते हैं। और आज बाबा ने अपनी बांधेली बच्चियों को भी याद किया जो मारें खाकर भी शिव बाबा को दिल से याद करती हैं और अपना ऊंच पद बना लेती हैं। आइए रिवाइज करते हैं आज के 20 जुलाई 2022 के बाबा के महावाक्यों को। Aaj ki Murli का सार है, तुम रूहानी सेना हो, तुम्हारे बिगर रावण से सारे विश्व की रक्षा कोई नहीं कर सकता, इसी शुद्ध नशे में रहना है। बाप दादा किन बच्चों की बलिहारी का गायन करते हैं? बांधेली बच्चियों का, जो मार खाकर भी शिव बाबा को याद करती हैं। बांधेली बच्चियों की विशेषताएं क्या हैं? नष्टोमोहा बनती जाती, पद और ही ऊंचा हो जाता, बाबा भी ऐसी बच्चियों को याद करते। कौन सा निश्चय और नशा हमें निश्चिंत बनाता है? जिसका मददगार स्वयं भगवान है, उसकी विजय नहीं होगी तो किसकी होगी? इस भावी को कोई टाल नहीं सकता। Aaj ki Murli के अनुसार शिव बाबा की महिमा, रचयिता, अविनाशी, शाहनशाह, पतित पावन, heavenly God father, almighty authority. Shiv Baba को याद करने से क्या फायदे होते? राज्य पाते, बेड़ा पार होता, विकर्म विनाश होते, आत्मा दुख से छूटती, विश्व के मालिक बनते। सबसे श्रेष्ठ कर्म कौन सा है? सबको बाप का परिचय देना। जो बच्चे ईश्वर के मददगार बनते हैं, ऐसी सेना के क्या टाइटल्स हैं? गुप्त सेना, शक्ति सेना, रूहानी सेना, ईश्वरीय सेना, जबरदस्त सेना, नॉन वायलेंस सेना। हम बच्चों को किन बातों का नशा है? हम रूहानी सेना हैं। बाप आकर सबको राह बताते, दिल्ली फिर से परिस्तान बनेगी। यह नई नॉलेज हमको मिलती है और एक ही बार मिलती है। हमारे बिगर रावण से सारे विश्व की रक्षा कोई कर नहीं सकता।
संगम पर हम बच्चे क्या कर रहे हैं? रावण पर विजय पा रहे हैं, श्रीमत पर श्रेष्ठ कर्म कर रहे हैं, रावण रूपी जेल से छुटकारा पा रहे हैं, डायरेक्शन अनुसार इस सृष्टि पर अपनी बादशाही स्थापन कर रहे हैं। हमें किन बातों की धारणा करनी है? सच्ची दिल रखनी है, पूरा पूरा नष्टोमोहा बनना है, शरीर का अभिमान छोड़ देना है, श्रीमत पर सदा श्रेष्ठ कर्म करने हैं, बहुतों को योगी बनाने की सेवा करनी है, कोई भी भ्रष्ट कर्म ना हो इसका ध्यान रखना है। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। हम बच्चों को ऐसी दुनिया में जाना है जो दुनिया सच्चाई की है, जहाँ मोह का अंश मात्र नहीं, ऐसी दुनिया जहाँ देह भान नहीं, ऐसी दुनिया में जाने के लिए हमें सच्चा बनना है, नष्टो मोहा बनना है और देह के भान को छोड़ते जाना है। ओम शांति।